एक बहुत मस्त सा दिन लॉस सेंटोस में और यार तुम्हें पता है आज के दिन एक बहुत मस्त कार लॉंच हुई है और इस कार की प्राइज है पांच करोड रुपे लेकिन यार दिक्कत की बात ये है कि हमारे पास एक भी रुपे नहीं है वके दोस्तों तो हम लोग मस्त यहाँ पे इंजोय करते है औरे एक सिकेंड तुमने सुना ये तो लोगों के चिल्लाने की आवाज है अरे यार दोस्तों आखिर यहाँ पे चल क्या रहा है सारे लोग यहाँ से भाग क्यों रहे है अरे यार दोस्तों, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है, रुको मैं चेक करता हूँ, ओ माई गॉड, ये क्या है, ओके रुको हम लोग इसे और पास से देखते है, ओरे यार, ये तो एक खतरनाक सा सी मॉंस्टर है, सब लोग यहाँ से भागो, ये एक इमर्जेंसी है, अरे नहीं दोस्तों, हमें यहाँ से फटा फट भागना होगा, ओ नहीं नहीं यार, ये क्या हो रहा है, हमें इस मॉंस्टर से दूर भागना होगा, हेलो सार, क्या आप मुझे बता सकते हैं, यहाँ पे क्या चल रहा है, मुझे हालत कुछ सही नहीं लगरी, तुम्हें यहाँ से भाग जाना चाहिए अर्य यार दोस्तों मैं भागते भागते यहां पर आ चुका हूं रुको मैं इस टेली स्कोप की मदद से इसे और अच्छे से देखता हूं ओ माई गॉड यह देखो दोस्तों यह खतरनाक सा सी मॉंस्टर है और इसने एक पूरी बोट को डिश्ट्रॉ कर दिया है लोसेंट आस्वासियों फटाफट यहां से भागो यहां बहुत गलत सीन है और यार हम लग इनके साथ काफी दूर भागते हैं और यार दोस्तों यह देखो मिलीटरी वाले जो है उस मॉंस्टर पे कितने सारी मिसाइल फेक रहे हैं रुको मैं चेक करता हूं बह बड़ा धमाका होने वाला है ओ यार तुम लोग सुन सकते हो हमें इस एरिया से कफी जादा दूर भागना होगा सब लोग जल्दी जल्दी भागो अरे यार मैं क्या करूं मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा मैं सबसे पहले यहां से कोई कार लेता हूं और यहां से फटा- जो भी मार देगा उसे पाँच करोड रुपे मिलेंगे और जो सुरू में हमें कार खरीदेनी थी उसकी भी प्राइच पाँच करोड थी मेरे ख्याल से दोस्तों अब समय आ चुका है हीरो बनने का हम लोग सबसे पहले उस मांश्टर को मारते हैं और उस पाँच करोड को ल आम लोग इस लोस सेंटोस को बचाने के लिए यहां पे आ चुके हैं लेकिन यार यह कितना खतरनाक है अरे यार दोस्तों अचानक से यह क्या हुआ इस मांश्टर की साइज और भी जादा बढ़ चुकी है यार मेरे ख्याल से यह अपनी साइज को चेंज कर सकता है आम जनता कृपिया करके यहां से चल जाए नहीं दोस्तों मैं इसे बिना मारे कही नहीं जाओंगा तुम लोग देख सकते हो यह कितना खतरनाक है रुको मैं इसे बताता हूँ मेरे पास एक सांदार सा ग्रिनेड है रुको मैं यहाँ पे फेकता हूँ ओके मैंने इसके पास काफी सारी ग्रिनेड को फेक दिया है औरे यार इस पे कुछ भी असर नहीं हो रहा मैंने अपनी बोट को यहाँ पे पार्क कर लिया है हम लोग इसे मारते है अरे यार भाई ये कितना ताकतवर है हम लोग एक बार अपना RPG ट्राई करते हैं तो ये रहा RPG ये ढिसुम अरे यार कुछ तो असर हो जा ओके ओके सायद से इसे कुछ असर हुआ है मेरे ख्याल से मैं ऐसे इसका कुछ भी नहीं बिगार सकता हमें यहां से बाहर निकल के कुछ और सोचना पड़ेगा लेकिन यार दोस्तों चाहे कुछ भी हो जाए मैं उसे मार के रहूंगा और अगर तुम लोग मझे गुटलक देना चाहते हो तो जल्दी से इस वीडियो पे एक लाइक कर दो मेरे ख्याल से दोस्तों इस हेलिकॉप्टर की मदद से हमारा काम हो जाना चाहिए चलो जल्दी से इसमें बैठते हैं मैं तुम्हें बता देना चाहता हूं कि यह हेलिकॉप्टर इस जीटिये 5 की सबसे ज्यादा ताकतवर हेलिकॉप्टर है यह देखो दोस्तों हम लोग इस सी मॉंश्टर के पास आ चुके हैं और इसने अभी तक 3 सिप को डिश्ट्रॉय कर दिया है तुम्हें तो पता होगा इसे हेलिकॉप्टर के अंदर मिसाईल लगा है तो चलो इसे मिसाईल से ढूनते हैं ओ भाई अरे यार इस पे तो कुछ भी असर नहीं हो रहा ओ असर हुआ मेरे ख्याल से बहुत सही हम लोग इसकी उपर कुछ और मिसाईल फेकते हैं अरे यार मेरे ख्याल से दोस्तों इसे हेलिकॉप्टर के मिसाईल से कुछ भी असर नहीं हो रहा है तुम लोग देख सकते हो हमने कितने सारे मिसाइल को ब्लाष्ट किया अरे ओके अरे यार ये तो अभी भी जिन्दा है मेरे ख्याल से ये हमें खाना चाहरा है अरे यार और मिसाइल ब्लाष्ट करते है अरे यार हमें भागना होगा तुमने देखा ओ यार हमें यहां से फटाफट भागना होगा हम लोग यहां से फटाफट भाग रहे हैं चलो यार मुझे तो इससे काफी डर लग रहा है अरे यार दोस्तों लेकिन ये देखो यहां पर अचानक से कितने सारे मिलिटरी के जेट आ गए है इसका मतलब यहाँ पर धमाका होने वाला है हो भाई सायद से यह मर चुका है अरे यार यह क्या मचाक है इतना ज़्यादा धमाका होने के बावजूद यह सी मॉंस्टर अभी भी जिन्दा है अरे यार हमें यहाँ से भाग के कुछ और आइडिया सोचना पड़ेगा ओल राइट दोस्तों तो मैं अब यहाँ पर आचुका हूँ और तुम लोग देख सकते हो हमारे सामने एक मिलिटरी की सिप है अराम से इस पर लेंड होते हैं सर आप जल्दी से यहाँ से चल चाहिए आप यहाँ पर एलाउड नहीं है पर मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ उस सी मॉंश्टर को मारने में मुझे उसका एक जैक्ट लोकेशन पता है औरे सही में सर फिर तो आप हमारे काम आएंगे स्वागत है सर आपका इस मिलिटरी आर्मी में अरे यार दोस्तों ये काम तो काफी असान था चलो यहाँ से निकलते हैं ओल राइट दोस्तों तो मेरे क्याल से यह हमारा कंट्रोल रूम है चलो फटा फट से इस सिप को यहाँ से बाहर निकालते हैं भले आज हमें कुछ भी हो जाए लेकिन हम लोग किसी भी तरह उसी मंच्टर को मारेंगे और इसके अंदर सांदार सा मसीन गन भी लगा है ओल राइट दोस्तों तो अब हम लोग यहाँ पे आचुके हैं अपने मसीन गन से इसे मारा जाए मारते हैं अरे यार मेरे ख्याल से इस पे कुछ असर हो रहा है और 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 इस पे अच्छे से मारा जाए यार यह बहुत ताकतवर है लेकिन एक सेकेंड यार हमारा स्क्रीन अच्छानक से हिल कैसा रहा है मेरे ख्याल से यह बड़ा सा मंच्टर हमें खाना चा रहा है अरे अरे नहीं यार ओ भाई अरे यार दोस्तों मेरे ख्याल से उस मंच्टर ने हमें खा लिया है और हम लोग उसके पेट में हैं अरे यार यहाँ पे कितना अंधेरा है रुको यार दोस्तों मैं जल्दी से अपना टॉर्च निकालता हूँ अरे यार यह कैसी अजीब सी जगा है यह मंच्टर मुझे यहाँ से बाहर निकालो मेरे पास एक बहुत मस्त आइडिया है मैं जल्दी से अपना आरपीजी निकालता हूँ और मंच्टर मुझे यहाँ से निकाल अरे तुमने देखा यहाँ पे मेरा स्क्रीन हिला है अरे यार अगर हम लोग यहाँ पे मारते रहेंगे तो सायद से ये मॉंस्टर हमें अपने पेट से बाहर निकाल सकता है अरे इस क्रीम तो हिन रहा है येस येस बहुत सही ओ माई गॉड इसने हमें अपने पेट में से बाहर निकाल लिया है अरे यार इससे पहले कि ये हमें फिर से खाए हम लोग यहां से भागते हैं ये आज तक का सबसे ज़्यादा हार्ड मिसन है इसमें बचने का चांस सिर्फ 10% है लेकिन हमें किसी भी तरह इस काम को करना ही होगा किसी एक बंदे को ये पेट्रोलियम बॉम उसी मॉंस्टर की उपर ब्लाष्ट करना होगा कौन है वो हिम्मती जो बनेगा आज का हीरो सर चिंता मत करिये मैं ऐसा कर दूँगा मैं हूँ आज का हीरो या बात है दोस्त तुम तो बहुत बहादोरो मेरे इतने अच्छे अच्छे आदमी भी ये काम नहीं कर पाए जिंता मत करिये सर मैं उस मॉंस्टर को मार दूँगा लेकिन अगर मैं जिन्दा बच जाऊं तो मुझे बस 5 करोड रुपए दे दिचियेगा ओल राइट दोस्तों तो इस सी मॉंस्टर को मारने के लिए हम लोग यहाँ पे आचुके हैं और मुझे नहीं पता इसको मारने के बाद हम लोग बचेंगे या फिर नहीं तो चलो कोई बात नहीं दोस्तों हो सका तो वापस मिलेंगे हम लोग जल्दी से इस बोट को यहाँ पे पार करते हैं अराम से और जल्दी से इश्टी की बॉम को इसकी उपर खुब सारा लगा देते हैं बहुत सही अब यहाँ से फटा फट भागा जाए अरे यार यहाँ पे कितना बड़ा धमाका हुआ और हम लोग अभी पी जिन्दा ह ओ भाई साहब येस तुम लोग देख सकते हो हमने इतने बड़े सी मॉंश्टर को आखिर कार मार गिराया सार आप इस लौस सेंटॉस के हीरों है यह लीजिए आपके पांच करोड रुपे ओ माई गुड़नेस येस यार हमें पांच करोड रुपे मिल चुके हैं इसका अब मैं अपनी फिवरेट कार खरीद सकता हूँ ओसम तो अब हम लोग जल्दी से इसके अंदर बैठते हैं और क्या बात है ये वाली कार कितनी जादा मस्त है ओके दोस्तों मैं तो चला मस्त इंजॉय करने इस वीडियो के लिए बस इतना ही था तब तक के लिए पीस